Friend, welcome back to E learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन आपको बता दें, आज हमने शॉर्ट वीडियो डाली जिसमें आपको यूजीसी की जो बुक हैं जिनकी आप क्वेरी कर रहे हैं मैम करा दीजिए करा दीजिए, तो जल्दी तैयार हो जाइए क्योंकि तैयारी चल रही है, क्योंकि वो बुकें पूरी पूरी करानी है तो उसमें टाइम लगेगा और टाइम लगेगा तो आपका सपोर्ट भी चाहिएगा, तभी वो टाइम इतना लेंदी खिंच सकेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, क्योंकि आप हम सबको पता है इक्कीस फरवरी को क्या है, इक्कीस फरवरी से एग्जाम होने लगेंगे यूजीसी के। तो इक्कीस फरवरी से अमूमन मार्च तक वो एग्जाम जाएंगे, तो उस बीच कभी भी HOME SCIENCE का भी एग्जाम हो सकता है। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आप क्या करिए कि टीजीटी और पीजीटी की जो भी खबरें आ रही हैं वो मात्र एक खबरें हैं और खबरों की तरह उन्हें लीजिए, केवल और केवल आप अपनी टारगेट की तरफ ध्यान दीजिए, क्योंकि कोई भी संस्था कराए, कोई भी, कोई भी आयोग कराए, पेपर सिलेबस से बाहर नहीं होता। एक दो क्वेश्चन हो सकता है, पूरा का पूरा पेपर कभी भी सिलेबस से बाहर नहीं होता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिंह बनो सिंहासन की चिंता ना करो, क्योंकि आप जहाँ बैठेंगे सिंहासन वहाँ होगा। यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि कौन से ऊतक का निर्माण केवल जन्म से पूर्व अर्थात गर्भावस्था में ही हो जाता है। आपको बताना कि ऐसा कौन सा ऊतक है जिसका निर्माण क्या है आपका, जैसे बच्चे का क्या होता है फर्टिलाइजेशन होता है उसकी बर्थ से पहले, यानी फर्टिलाइजेशन और बर्थ के बीच में ही उस ऊतक का निर्माण हो जाता है। तो पहला है पेशी ऊतक, दूसरा है तंत्रिका ऊतक, तीसरा ऑप्शन है मांसपेशीय ऊतक और संयोजी ऊतक। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा तंत्रिका ऊतक का निर्माण हो जाता है बर्थ से पहले, ठीक है, यानी गर्भ अवस्था यानी माँ के गर्भ में ही जिसका निर्माण होता है वो है तंत्रिका तंत्र। उपास्थि किस पदार्थ से बनती है? अस्थि मज्जा से, कॉन्ड्रिन से, कैल्शियम से और आसीन से। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा कार्डिन से बनती है उपास्थि। आपको जल्दी ही HOME SCIENCE के किसी जेआरएफ स्टूडेंट का इंटरव्यू आपको देखने को मिलेगा। हमारे शरीर के किस भाग में टेढ़ी मेढ़ी अस्थियां पाई जाती हैं, अगर आप कहेंगे कमेंट बॉक्स में तो वो इंटरव्यू हम ऑनलाइन रख लेंगे, जिससे कि आप भी अपनी क्वेरी पूछ सकें, क्योंकि वो HOME SCIENCE का स्टूडेंट होगा इस बार। और इस बार हमने फर्स्ट पेपर की सारी स्टडीज जान ही ली है जेआरएफ क्वालिफाई स्टूडेंट से, तो नेक्स्ट हमारा जो स्टेप रहेगा वो रहेगा HOME SCIENCE के स्टूडेंट से उसकी जर्नी जानेंगे, कैसे उसने सफलता प्राप्त, प्राप्त की तथा कैसे वह जेआरएफ पैकेज ले पा रहा है। हमारे शरीर के किस भाग में टेढ़ी मेढ़ी अस्थियां पाई जाती हैं? अगर शरीर की भाग की बात की जाए तो टेढ़ी मेढ़ी अस्थियां कहाँ पे हैं? रीढ़ में है, जबड़ा व तालू में, कनपटी में, इनमें से सभी में। तो भाई हमारा शरीर है, जहाँ जैसी आकृति की आवश्यकता है वैसी ही आकृति ऊपर वाले ने दी है, तो आपको क्या रखना है इनमें से सभी में, ठीक है, जहाँ जैसी आवश्यकता है वैसी ही उसने डिजाइन और शेप बना दी है। मक्खन में एक विशेष प्रकार की सुगंध किस अम्ल के कारण पाई जाती है? आपने कभी भी कान्हा जी का मक्खन खाया हो, कभी भी आपने वैसे मक्खन खाया हो तो आपने देखा हो कि एक उसमें हल्की सी सुगंध या स्मेल सी आती है। और जो लोग उसे खाना पसंद करते हैं उन्हें अच्छी लगती है, बट जो नहीं खाना पसंद करते हैं उन्हें अजीब सी उसमें से स्मेल आती है। तो ये किस अम्ल के कारण आती है? तो यहाँ पे देख लेते हैं, ओलिक अम्ल, ब्यूटारिक अम्ल और लिनोलिक अम्ल और पामिटिक अम्ल। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा?
यहाँ पर रहेगा ब्यूटारिक अम्ल के कारण आती है। एक ग्राम प्रोटीन से कितनी ऊष्मा प्राप्त होती है? चार पॉइंट दस कैलोरीज, नौ नौ पॉइंट चार पाँच कैलोरीज और पाँच पॉइंट छः पाँच कैलोरीज और सात सात पॉइंट जीरो कैलोरीज। तो एक ग्राम प्रोटीन से कितनी ऊष्मा प्राप्त होती है? तो आपको बता दें कि यहाँ पे आपको याद रखना है कि एक ग्राम प्रोटीन हो, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट हो, ठीक है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट हो या एक ग्राम प्रोटीन हो, उनसे केवल और केवल एक ग्राम हमें कितना देता है? तो चार किलो कैलोरीज ऊष्मा प्रदान करता है। ठीक है, याद रखेंगे चार किलो कैलोरीज ऊष्मा प्रदान करता है एक ग्राम प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ई, क्योंकि ये इसकी ज़्यादा नज़दीक। अगर बात हो जाती कहाँ यहाँ पे बसा की, तो बसा एक ग्राम में कितना किलो कैलोरीज देता है? तो नाइन किलो कैलोरीज देता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नाइन वाला हो जाता, नाइन से एबव जितनी भी मात्रा हो चल जाएगी, बट नाइन से डाउन नहीं होनी चाहिए, ऑप्शन देख लीजिएगा। और नाइन से ऐसा भी ना हो कि बारह कैलोरीज हो तो आप वो भी गलत चला जाएगा। कुछ पेंटों में वैल्यू हो तो यहाँ तक सही है, जिस तरह इसमें दिखाया गया है कि कुछ पॉइंटों में वैल्यू है, ठीक है, नाइन पॉइंट फोर फाइव है, यहाँ पे फोर पॉइंट वन जीरो है, तो इस तरह से जो वैल्यू होगी वो राइट जाएगी। तो याद रखेंगे कि इस तरह की वैल्यू को आपको टिक करके आना है। अधिक मदिरा पीने से कौन से पाचक ग्रंथि नष्ट हो जाती है? अग्नाशय ग्रंथि, पक्वाशय ग्रंथि, क्लोम ग्रंथि और यकृत है। तो अगर आप अधिक यानी क्या करते हैं, ड्रिंक लेते हैं, शराब पीते हैं, तो आपको क्या हो जाता है? तो आपका लीवर खराब हो जाता है, डैमेज हो जाता है, यकृत कब खराब हो जाता है या नष्ट हो जाता है, ये काम करना अपना बंद कर देता है, या वसा का इकट्ठा करना और उसका पाचन करना सब मतलब सारी एक्टिविटीज़ की बंद हो जाती है। और यही काम जब होता है जब लीवर में सूजन आ जाती है। रक्त में रक्त में से हानिकारक पदार्थों को छानकर अलग करने का कार्य कौन करता है? हृदय, गुर्दे, बड़ी आंत और तिल्ली। तो आपको बता दें कि जो रक्त है वहाँ पे प्यूरिफाई करने यानी उसका छलनीकरण यानी उसको आरओ वाटर की तरह छानने का काम जो हमारे करते हैं वो गुर्दे करते हैं। तभी तो आपने देखा होगा कि गुर्दे डैमेज हो जाते हैं, गुर्दे ओवर वर्किंग की वजह से खराब हो जाते हैं, जिसके गुर्दे खराब हो जाते हैं वो भी मृत्यु के नज़दीक पहुँच जाता है अगर गुर्दे ना मिले तो। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि दूसरे से ट्रांसफ़र करके गुर्दे डाल दिए जाते हैं, तो वो गुर्दे भी वही काम करते हैं जो आपके गुर्दे करते हैं। कौन सी कणिकाओं में हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है? तो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेट्स और प्लाज्मा। तो ऐसी कौन सी कणिकाएँ हैं जिनमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डब्ल्यूबीसी। ठीक है, श्वेत रक्त कणिकाओं का संबंध हीमोग्लोबिन यानी ब्लड से नहीं होता, जबकि आरबीसी, प्लेट्स और प्लाज्मा इनका संबंध किससे होता है? तो इनका संबंध हीमोग्लोबिन यानी ब्लड से होता है। हीमोग्लोबिन की कमी से क्या हो जाता है? रक्त अल्पता, याद रखेंगे, जिसको बोलते हैं अनीमिया। हीमोग्लोबिन बढ़ता कैसे है? आयरन की चीज़ें लेने से, गुड़ लेने से, लोहे की कढ़ाई का खाना खाने से, पालक खाने से, ठीक है, हरी सब्जियां खाने से। स्वर रज्जुओं में कंपन किसके कारण होता है? तो जैसे हम बोल रहे हैं ये क्या हो गया हमारा स्वर रज्जु, आपने देखा होगा हम कहते हैं दीर्घ स्वर, लुप्त स्वर और हिंदी में बता रहे हैं दीर्घ स्वर, लुप्त स्वर और विलुप्त स्वर। तो ये सभी क्या है? स्वर हैं, उनमें कंपन होता है। तो किसके कारण होता है? स्वर तंत्र के कारण, वायु के कारण और कारिकाइट उपास्थि के कारण और एपिग्लोटिस के कारण। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा रहेगा वायु के कारण होता है। वस्त्र पर लहरदार नमूने अंकित करना कहलाता है मोयरिंग, कैब्रिक, नमदा और कोई नहीं। तो वस्त्र पर जब लहरदार नमूने अंकित किए जाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको मोयरिंग कहा जाता है। बुनाई के द्वारा कपड़े के एक ही सतह पर सिलवटें डालना क्या कहलाता है? तो क्रैप, कैब्रिक और टेडरिंग और कोई नहीं। तो अगर आपने बुनाई के द्वारा क्या करा है, एक ही सतह पर सलवटें डाली हैं, तो वो सलवटें क्या कही जाती हैं? वो क्रैप कही जाती हैं। प्रसार शिक्षा का मुख्य अंग है शिक्षण, शोध, प्रसार के कार्य, सेवा और सभी। तो प्रसार शिक्षा का मुख्य अंग की बात हो रही है, तो जो प्रसार शिक्षा है वो कैसी शिक्षा है? वो जन जन की शिक्षा है। तो इसका मुख्य अंग क्या है? तो शिक्षण भी है, शोध भी है, प्रसार कार्य व सेवाएँ भी है। तो ये सभी इसके कार्य हैं। प्रसार शिक्षा में किस विधि विधि से शिक्षा दी जाती है? तो जो प्रसार शिक्षा होती है, आपने देखा है कि ये कैसी शिक्षा है, विद्यालय के बाहर की शिक्षा है। ये कैसी शिक्षा है कि जो विद्यार्थी अपनी विद्यालय शिक्षा नहीं कर पाते हैं, उन्हें प्रसार शिक्षा के माध्यम से शिक्षा की तरफ जो मतलब ध्यान देना, दूसरा उनके उसमें वही सिखाना जो उनके दैनिक जीवन में काम आए, जिससे कि वो सीखने के लिए तैयार रहें या वो सीखना चाहें। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है, प्रसार शिक्षा में किस शिक्षा किस विधि से शिक्षा दी जाती है, विधि पूछी जा रही है, तो विधि कैसी होती है? इनफॉर्मल होती है, फॉर्मल नहीं होती, यानी कोई टाइम टेबल, कोई निश्चित जगह और कोई वो नहीं होता कि ये पाठ्यक्रम आपको करना है, इस तरह के, यानी जो प्रसार शिक्षा है उनको इन इनफॉर्मल एजुकेशन के अंतर्गत देखा जाता है। तो ये विद्यालय के बाहर की शिक्षा है, ठीक है, किसी के अंदर घर जाकर नहीं दी जाती, ये समूह में दी जाती है। तो इसलिए ये ऑप्शन यहाँ होने की वजह से ये कट जाता है कि किसी के घर जाकर पार्टिकुलर नहीं दी जाती, ये समूह में दी जाती है, ये विद्यालय में नहीं दी जाती। हाँ, कोई एक जगह तो बनाई जाती है कि यहाँ पे हम सीखेंगे, पर वो विद्यालय नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विद्यालय के बाहर की शिक्षा। विधि विद्यालय के बाहर विधि से शिक्षा दी जाती है। तो यहाँ पे जो हमने टेन का दम यानी टेन की श्रृंखला कंप्लीट कर ली है, वो वीडियो जो शॉर्ट वीडियो आप तक मिली गई होगी, जिसमें मदान, प्रोमैन और कुछ चुनिंदा बुकों का हमने कलेक्शन करा है। ये जल्दी ही बुकें आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।